अरे क्या कहा? मैं उर्प्यार! अरे रोग नम्बर है यार! जर्वतिश नहीं है, जर्वतिश नहीं है, ये सबकी अपने को जर्वतिश नहीं है वो खुश होगी उपर से पर अंदर से घायल भी होगी, हो गई होगी कुछ समझदार पर थोड़ी पागल भी होगी और क्या बोले मुझे भूल चुकी अमा छोड़ो तुम जाओ देखो ससुराल मोस के गहनों में एक मेरी पायल भी होगी के मैं मैं ना रहा पर मेरी मुसका नभी सच्ची है के मैं मैं ना रहा पर मेरी मुसका नभी सच्ची है तेरे बस की बात नहीं हम शायरों की मुभबत समझना आ जा तू अभी बच्ची है ये हादसा तो किसी दिन गुजरने वाला था मैं बजबी जाता तो एक रोज मरने वाला था मेरा नसीब मेरे हाथ कड़ गए वरना मैं तेरी मांग में सिंदूर बरने वाला इतनी दफास सताया गया हूँ मगर खुदा मेरे हक में इनसाफ नहीं करता एक बुरी आदत आज भी है मेरे अंदर मैं किसी को माफ करके भी माफ नहीं करता तेरे मेरे इश्ग के बारे में सब को बता दिया था मैंने मैं जिंदगी को अपना मैदान और मुसीबतों को अपना कोच रखता हूँ और यह शोफ वाले जरा मुट्स दूर रहे तो ब्रांडीड चीज़ या नहीं ब्रांडीड सोच रखता हूँ कभी खुद को मेरी जगा रखके दे कभी खुद को मेरी जगा रखके ले तुझे तरस ना तो छोड़ दे नाश्ट बेंच पर बैट का टीचर का नाम चिलाया बहुत है कि लंच से पहले दोस्त का टिफिन चुरा कर खाया बहुत है कि ऐसे स्कूल में बहुत सारे कारनामें किये है तुम दोस्तों की बात करते हो हमने टीचर से भी मज़े लिये है अदायें कातिल होती है अगें नशीली होती है महबत में अक्सर होट सुके होते है आँखे गेली होते है हैं खामोशी से रहने दो मुझे- ना मेरे सामने उसकी बात होगी और ना मैं उसकी बात करूँगा उसे गिरिगीट पसंद थे मैं भी बदल के मुलाकात करूँगा कि इतना चुबने लगा हूँ सबको छुरा तो नहीं हूँ जानी तुम जितना बताते हो मेरे बारे में इतना बुरा तो नहीं हूँ मुझे घर में चारो तरफ दिखाई दे वो मुझे कमरे की दिवारें उसके जैसी चाहिए और अपने बाप की इज़त की खातर चोड़ा उसने मुझे या अल्ला मुझे बेटी उसके जैसी चाहिए रिजेक्ट करती है मगर एसेट फैकने का नहीं